हालो एवरीवन वेल्कम बैक टू माई यूटिव चैनल कैसे हैं आप सभी लोग आप सभी लोग अच्छे होंगे स्वस्त होंगे मस्त होंगे और अपनी लाइफ में अच्छा ही कर रहे होंगे आज की रेडिंग का जो टॉपिक है वो है कि आप लोगों के बीच काफी चर्चित क्यों है लोगों के बीच आपकी चर्चा क्यों होती है बाते क्यों होती है ऐसी क्या खास क्वालिटी है या ऐसी क्या खास बात है आप में जो लोग आपके बारे में बातचीत करना पसंद कर करते हैं, ओके टाइमलेस है, तो जब मिलेगी तब रेजोनेट करेगी, साथ ही जेंडर-बेस रीडिंग नहीं है, तो आप लड़की हैं लड़की हैं, दोनों के साथ resonate करेगी जर्नल कलेक्टिव रीदिंग है सो प्लीज उपन माइंड हो के देखेगा जितना resonate करता है उतना ही रखे बाकी का छोड़ दीजे ओके और अगर आप हमारे चानल पर नए आये हैं तो जल्दी से हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो अप्लोड हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए और अगर आपको मुझे परस्नल रेडिंग लेनी है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मैं इंस्टेगाम आइडी पे जो कि मैंने अबाउट सेक्शन में लिंक कर दिया है पॉटम आफ डेक आया है हमारा एस ओफ वांट्स ओके मैं जल्दी से कार्ट्स को अरेंच कर लेती हूँ I hope guys कार्ट विजिबल होंगे आप सभी को तो लोगों के बीच आप चर्चित यूँ है ऐसी क्या खास क्वालिटीज हैं आपके अंदर जोग आपके बारे में बात करते हैं फेमस हैं आप लोगों के बीच तो उसकी वज़ कि ना किसी के साथ गलत करो ना किसी के साथ गलत होने दो और ना ही खुद के साथ गलत करो ना ही किसी को गलत करने दो ओके और एक्कुल गिवन टेक वाली चीजों में आप जादा रहते हैं आप काफी बोल्ड परसनालिटी के परसन हैं काफी क्लियर कट स्ट्रेट फॉरवर खुद के दम पे अच्छीव किया तो उसको लेके न आपको proud feel होता है और वो आपके face पे दिखता भी है घमन दी नहीं है लेकिन हाँ जस यह है कि हाँ जो मैंने किया है खुद के दम पे किया है मेरी किसी ने health नहीं किया है एक है अपने अंदना एक confidence है वो वाली चीज़े मैं कह सकती हूँ और अपने अपनी life में काफी struggle देखे हैं काफी ups and downs देखे हैं लेकिन अपनी dignity को नहीं खोया है अपनी originality को कभी नहीं खोया है और आप ना कभी भी change से डरते नहीं है change को accept करना, खुद में change लाना और update होते रहना जैसे हम कहते हैं कि समय के साथ आगे बढ़ते रहना चाहिए वैसे ही सोच को थोड़ा change करना समय के साथ, माहौल के साथ adjust करना, खुद को बदलना ये चीज़े आपको बहुत पसंद है और आप बदलाफ से डरते नहीं है ये भी बहुत अच्छी चीज़े है कि आपको बदलाफ से डर नहीं लगता डर्ट कर सामना करना पसंद करते हो आप किसी competitive exam की तयारी कर रहे हो, ऐसा हो सकता है और या फिर ऐसा हो सकता है कि आप किसी ऐसी activity में भी part वगेरा लेते हो जैसे martial art वगेरा हो गया, या boxing हो गया, ये सब चीज़े आपको पसंद है कोई भी sports game भी आपको पसंद हो, ऐसा हो सकते है तो काफी active हो, काफी energetic person हो और ठकती नहीं हो, हान नहीं मानते और एक हिम्मत की साथ आगे बढ़ना, एक passionate person हो और confidence तो आप में भर-भर के है कभी-कभी उन्हें ऐसा लगते है कि शायद उसकी वज़े से आप में थोड़ा गुसा आ गया है या थोड़े गुसल हो लेकिन आप चीजों को लेकर काफी जाधा clear cut रहना पसंद करते हो काफी अच्छे investor हो सकते हो आप share market वगेरा में invest करते हो ऐसा हो सकता है financially advisor वगेरा हो आप ऐसा भी हो सकता है bank में job करते हो वो चीज हो सकती है एक businessman हो सकते हो business woman हो सकते हो आप काफी courageous हो bold हो animal lover हो और यहां पर ना मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको इपास खुद का कोई pet हो ऐसा हो सकता है dressing style काफी अच्छा है लोग इस चीज को ना काफी जादा पसंद करते है कि जिस तरीके से आप खुद को carry करते हो जिस confidence के साथ वो चीजों ने बड़ी अच्छी लगती है चाहे फिर आपकी height चोटी है चाहे आप बहुत जादा लंबे हैं अगर लड़के हैं जादा लंबी भी जो है ना बहुत सकता है कि जैसे भी आप हैं या आप healthy हैं या आप बहुत जादा ही पतले हैं लेकिन जैसे भी आप खुद को बहुत अच्छे से कैरी करते हैं बहुत confidence है आपके अंदर और आप चीजों से भागते नहीं है ये सबसे अच्छी चीज लगती है और इसी वज़े से लोगों की बीच आप चर्चे थे हैं कि चाहे कितिनी भी बड़ी situation क्यों ना आ जाए आप give up नहीं करते हैं आपको give up करना नहीं आता है फिर चाहें relationship हो या फिर काम हो या कोई भी चीज हो लेकिन आपको give up करना नहीं पसंद है give up वाला attitude नहीं है आपका लेकिन अगर कोई आपके efforts की value ना करे आपके बार बार efforts डालने के बाद भी कोई आपको value ना दे उसके बाद ना आप उस चीज को खतम करके आगे बढ़ना पसंद करते हैं मतलब उसके साथ peace की करके आगे बढ़ना पसंद करेंगे ना कि उसके साथ लड़ाई जगड़ा करना पसंद करेंगे और साथ ही मुझे ऐसा भी लगता है कि पास्ट में आप बहुत जादा गुसेल थे, काफी जादा arrogant टाइप के person और बहुत जिद्धी टाइप के person थे, लेकिन आपने खुद को change किया है, अपने गुसे को पहले आपको argument वगेरा करके लगाते थे, लेकिन अब भी आप अपने क काम पे उस चीज को लगाना पसंद करते हो, उस aggression को आपने काम में डालना, अपने आपको काम में जोग देना, वो वाली चीजे जादा है, साधी आपको आपने आपको tip-top रखना बड़ा पसंद है, आप जरा भी आपने dressing style में ना compromise नहीं करते होंगे, एकदम perfect shoes होने strict हो, जल्दी से ना अपनी बास से पलटते नहीं हो, गुसा आता है लेकिन उसको control बहुत करते हो, ये चीजे भी हैं, कि अगर देखेंगे ना यहापे मुठी बन दे दोनों की, तो आप अपने गुसे को control करना सीख गए हो, पहले शायद नहीं होता था, और इसी वज़े से जादा लड़ाई जगड़े होते थे आपके, या आपको ना वो सूट वूट पैनना जैसे लड़कों में होता है, सूट वूट पैनना आपको बहुत पसंद होगा, या जिस जगा जॉब करते हैं, वहाँ पे ड्रेस कोड हो सकता है, ओके, आप बहुत जादा intelligent है, sharp minded है, सा आप बहुत जल्दी से कहीं भी invest नहीं करते हैं, सो समझ के invest करना पसंद करते हूँ, दूसरी चीज अपने आपको लेकर, अपनी चीज़ों को लेकर, अपने relationship को लेकर, बहुत जादा possessive रहते हो, बहुत जादा care करते हो, और efforts जादा से जादा डालने का try करते हूँ, और इ आपनी केयर से या गिव अप ना करना मतलब कुछ ना कुछ हैसा है कि आप दिखाते हो शो करते हो कि हाँ फीलिंग्स है या रिष्टों में कैसे टाइम दिया जाता है एफर्स डाले जाते हैं वो चीज़े आपको दिखाना पसंद है तो के तो वो चीज़ों की वजह से भी न जादा ही कंसर्न रखता है अपनी फैमली को लेकर अपने फ्रिंट्स को लेकर या जो लोग उससे जोड़े हैं उनको लेकर और आप एक ऐसे व्यक्ति भी हैं जो जल्दी से ना उपन अप नहीं होता है जल्दी से अपनी फीलिंग्स को शेयर करना जल्दी से ट्रस्ट करना वो चीज़े नहीं है आप में तो ये चीज़ उन्हें अच्छी लगती है क्योंकि लोग ना बेवकुफ बन जाते हैं या लोग बेवकुफ बनानी के लिए खड़े ही है लेकिन उन्हें ना ये चीज़ बड़ी इंप्रेसिव लगती है कि आपको बेवकुफ नहीं बनाया जा सकता आपको ऐमोशनली फोल नहीं बना सकते हैं और आप जल्दी से किसी के साथ कनेक्ट करना पसंद भी नहीं करते आप लोगों के साथ वो थोड़ी बहुत बातचीत करना ही पसंद करतें जादा उनको ना अपने दाइरे में आने नहीं देते और जो आया है यानि उस पे पुरी दिलो जान से नोचावर कर देना अपना सब कुछ वो वाली चीज़े हैं फिर आप उसके लिए बहुत एफ़र्ट्स डालोगे बहुत जादा केर करके दिखाऊगे यह नहीं है कि आप बोल के दिखा रहे हो कि हाँ आई लव यू आई मिस यू वो वाली चीज़े नहीं है आपका प्यार करने का जताने का तरीका अलग है आप दिखाते हैं आप केर करते हैं आप उनको टाइम देते हैं टाइम तो सबसे जादा वैल्यूएबल है सकते हैं कि आप कही सुनी बातों पर यगीन नहीं करते हैं को लेकर वह झरच है कि आप कही सुनी बातों परना नहीं जाओगे जब तल टलक आप खुद अपनी आँखों से देख़ने लोगे, जब तलक पुरा अच्छे से मामलात की पूरि तही काद नहीं हमें ते hella G विश्वास करना, आक्शन लेना, कुछ decide करना पसंद नहीं करते हैं, आप बहुत जादा overthinking करोंगे, बहुत overthinking करते होंगे, लेकिन clarity जरूर रहती होगी आपको, मतलब overthinking करते हो, जिस person को लेके कर रहे हो, या जिस situation को लेके कर रहे हो, लेकिन उसके end में न सही decision पर आप वो एक positive way में जाती है, या आपके लिए वो सही होती है, लोगों के लिए वो सही होती है, आप गलत advice देना पसंद नहीं करते हैं, आप बहुत अच्छे advisor हो सकते हो, किसी भी तरीके के, doctor हो सकते हो, okay, counselor हो सकते हो, कैसे भी, teacher हो सकते हो, government officer हो सकते हो, modeling में हो, ऐसा हो सकता है, पर आपका mind काफी sharp है, okay, और मुझे ऐसा लग रहा है, banking, finance, इन सब चीजों के आपको काफी जादा knowledge है, share market, और trading, इन सब में बहुत जादा ही आप involved हो, ऐसा भी हो सकता है, okay, या आप dealer हो किसी तरीके के, आपको party करना बहुत पसंद है, लेकिन गिने चुने लोगों के साथ या आप time देना, time देना सबसे जादा आपके अंदर है, कि आप जिनके साथ जोड़े हो ना उनको time दो, अपने efforts दिखाओ, वो चीज़े आप में सबसे जादा है, आप party lover भी हो सकते हो, आपको party करना बहुत पसंद हो, ऐसा हो सकता है, या लोगों के साथ घुल मिलके रहना आपको बहुत पसंद हो, ऐसा हो सकता है, आपका nature जो है friendly हो, बट वो जादा मैं नहीं कहूंगी, कि आप बहुत जादा friendly हो, हर किसी के साथ बात कर लेते हो, तो मुझे ऐसा नहीं लग रहा है, आप काफी जादा reserve रहते हो, आपको यह रहता है, कि ज़रूरी नहीं है, कि हर जो व्यक्ति मिल रहा है, उसके साथ बिल्कुली खुल के बात की जाए, तो जो जितना आप से बात कर रहा है, लिमेटेड रहते हो आप, सबके साथ एक boundaries create करके रखते हो, और जो आपको लगता है, जो आपके दिल को छूजा है, जिसको देखके आपको यह लगे कि हाँ, हा आप बहुत बैलेंस रहते हो, आपके अंदर ना वो इंजलिक वाईब आती है लोगों को, एक सन की तरह चमक ना, अब सन की तरह चमक रहे हो, तो उसकी तरह भढ़कीले भी होंगे, गुस्से वाले भी होंगे, तो एक बहुत अच्छी लीडर्शिप कॉलिटी भी है आपक अच्छी होती है कि लोग उस चीज को अप्रिशेट करते हैं, कि इस वियक्ती से आप पूछ सकते हो, या आपको गलत गाइड नहीं करेगा, काफी नौलेजिबल हो, और ऐसा नहीं कि अपनी ही प्रोफेशन में हो, आप ऐसा नहीं है, आपको और चीजों की भीना नौलेज होगी, जिसे आप किसी और फिल्ड के हो, लेकिन दूसरी फिल्ड का भी आपको थोड़ा बहुत ग्यान है, ऐसा हो सकता है, आपको नियूस पेपर पढ़ना, मूस देखना, वो सब चीजे बहुत ज़्यादा पसंद होगी, या फिर ऐसा हो सकता है, आपको होर्स राइडिं वगेरा बहुत पसंद हो, एनिमल्स के बारे में जानना, माउंटेंस वगेरा, इन सब के बारे में जानना, घूमना फिनना, यह सब चीजे बहुत ज़्यादा पसंद होगी, नेचर के साथ कनेक्टर रहते हो आप, लेकिन हाँ जिद्दी भी हो आप, यह चीजे बहुत पकड़ के सब चीज खतम कर दोगे, तो अगर आपकी हिसाब से चीजे माफ कर सकते हो आप, आप करते रहोगे, वह बहुत बड़ी चीज क्यों ना बोल जाए, लेकिन जिस दिन आपका दिमाग हिल गया, जिस दिन आप गुस्य में आख गये, उस दिन आप छोटी सी बात को लेकिन उस इंसान के साथ रिष्टा खतम कर दें, उस टाइब के परसन है, फिर पलट के भी नहीं देखते हैं, और आजकल तो सोशल मीडिया का जमाना है, तो आप बिल्कुली ब्लॉक कर देना, बिल्कुली कट ओफ कर देना, कॉंटेक्ट डिलीट कर देना, उस परसन की श परसन हो, आप ना किसी के साथ गलत करते हो, ना किसी के लिए गलत बोलते हो, आपको लगता है, कि अगर रिस्पेक्ट चाहिए, तो पहले रिस्पेक्ट देनी होगी, इसलिए ना आप हर किसी के साथ अदब से पेश आना, ये नहीं है कि आप किसी को भी ये चीज दिखा र चाहिए भी है कि मुझा आपको अपने की भी हैं चाहि। अपनर से तेक है वह जीज है कि आप जल्दी से ओपन अप नहीं होते हैं आप जल्दी से लोगों के साथ घुल मिलना ही पाते हो गिनी चुने जो फ्रेंट्स है ना उनके साथ भी ना वह चीज़े वह बाते शेहन नहीं कर पाते हैं जो आप कर सकते हो क्योंकि आपको ट्रस्ट का थोड गुशा करना छोड़ दिया है आपके साथ आपका जो पास्ट है वह अच्छा ना रहा हो ऐसा हो सकता है काफी लडाई जगड़े आग्युमेंट की सब चीज़े आपने बहुत देखी है या फैमली में भी ऐसा हो सकता है कि डॉमिनेशन बहुत होता था या कुछ ना कुछ है कि फिंस टॉक सकते तो आपने जो भी रिस्पेक्ट है खुछ से कमाई है इस वज़े से भी आपको यह रहता है कि नहीं मुझे ना इस चीज़ को ना मेंटेन करके रखना है वो वाली जीज़े हैं आप में कि जो भी जिस भी पोजीशन पर मैं हूँ चाहे गौर्मेंट आप मिली हो चाहे बिजनर्श शुरू किया हो चाहे कुछ भी हो लेकिन अब आप में मचौर्टी आ गई है चाहे एज आपकी कुछ भी हो और आपको यह रहता है कि नहीं अब मुझे ना इस चीज़ को मेंटेन करना है कितना भी गुस्ता आ रहा हो लेकिन आप बहुत काम और शांत टाइप के परसन बन गए हो क्योंकि यहां पर दोनों इना अपनी मुठी बंद कर रहे हैं मतलब आपने गुस्ते को कंट्रोल करना चीज़े बोलने से पहले चीज़ों को देखना अब्जर्फ करना कि मुझे बोलना चाहिए यह नहीं बोलना चाहिए तो क्लियार प्रिटी बहुत आ गई है आप में और यह चीज़ लोगों को बहुत पसंद है आप काफी पैशनेट है आप नाइन नंबर वाले हो सकते हैं मार्स वाले हो सकते हैं यह आप एट नंबर वाले हो सकते हैं नाइन नंबर वाले अग्रेसिव बहुत होते हैं बहुत स्ट्रेट आप बहुत पैशनेट हों, नई शुरुवात करना, नई सिरे से चीजों को वापसे स्टैबलिश करना, इन चीजों में आप हो, सो यह गाईस मुझे यही दिख रहा है, इसी वज़े से लोगों में आप चर्चित हैं, कि आप काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, क्लियर कट हैं, नॉलिजिबल हैं, और चेंज आया है, आप में, बदलाव आया है, फ्रांस्फॉर्मेशन आई है, आपके एंसेस्टर आपको काफी सपोर्ट करते हैं, जो भी चीज़े आपने खुछ से कमाई हैं, वो चीज़ को लेके आप प्राउड हो, लेकिन आप घमन नहीं दिखाते, उके गुछ से पर कंट्रोल करना सीखा है आपने, तो यही सब चीज़े मुझे दिख रही है, अगर मैं आपकी बर्थ डेट की बात करो, तो 5-14-23 हो सकती है, 11-19-28, और 4-31-22-3-12-21, 8-17-26 यही मुझे बर्थ डेट दिख रही है, अगर मैं बर्थ मंद की बात करो, जन्वरी, मार्च, अप्रेल, माई, आगस्थ, अक्टूबर, और यहां पे हो सकता है, यही हो सकते हैं, और दिसंबर हो सकते हैं, यही मुझे बर्थ मंद सकते हैं, जो बर्थ मं आप हर्थ डेट मैंने बताया, इंगर रजनेट नहीं करती हैं, स्टिल लेटिंग रजनेट करेगी ही, जोडीएक सांट है और साइन भी है और एर साइन भी है तो जोडिक साइन यह सारी ही मौझूद है इस स्पेसिफिक जोडिक साइन नहीं बताऊंगी या गाइज आई होप रीडिंग अच्छी लगी और रजनेट की हो की हो तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट कर देना चैनल को सब्सक्राइब जर लगी मैं मिलूंगी नेक्स रेडिंग के साथ तब तक ले बाई